हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है LearnIT के एक और नए वीडियो में। और बिना टाइम वेस्ट किए चलिए नया टॉपिक शुरू करते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे topic 2 के बारे में और चैप्टर का नाम है MATTER IN OUR SURROUNDINGS। नए सेगमेंट में आगे बढ़ने से पहले हम एक छोटा सा रिकैप ले लेते हैं कि हमने इसके पिछले वीडियो में या इसके पिछले टॉपिक के अंदर पढ़ा क्या था। तो हमने स्टार्ट किया था इंट्रोडक्शन MATTER के बारे में। MATTER के बारे में हमने ये पढ़ा था कि जो भी चीज़ हमारे आसपास है वो सब किस चीज़ से बनी हुई है, MATTER से बनी हुई है। फिर हमने बात करी थी कंपोजिशन के बारे में, मतलब ये MATTER बना किस चीज़ से है। तो हमने बात करी थी पांच तत्वों के बारे में, वायु, पृथ्वी, जल, अग्नि, आकाश, मतलब एयर, अर्थ, वाटर, फायर और स्काई के बारे में हम पढ़ चुके थे। फिर हम गए पार्टिकल्स के बारे में, मतलब MATTER किस चीज़ से बना है, तो particle से बना है। और particle भी आगे जाके दो पार्ट्स में डिवाइड हुआ था, एटम्स और मॉलिक्यूल्स के अंदर। फिर हमने पढ़ी थी प्रॉपर्टी क्या है MATTER की, और इस प्रॉपर्टी के अंदर हमने एक थियरी पढ़ी थी जिसको बोलते हैं kinetic theory of matter. Kinetic theory of matter में चार पॉइंट्स थे, जिसमें से हमने डिटेल में थर्ड पॉइंट पढ़ा था जिसका नाम था the particles are continuously moving. इसमें भी तीन टॉपिक्स आए थे कि किस तरीके से ये मूव कर रहे हैं। तो पहला पढ़ा हमने ट्रांसलेटरी मोशन, मतलब सीधे रास्ते पे, रोटेशनल मोशन मतलब एक ही जगह पे घूमने को बोलते हैं, और वाइब्रेशनल मोशन मतलब एक ही जगह पे आगे और पीछे खिसकने को या मूवमेंट को हम वाइब्रेशनल मोशन के अंदर लेते हैं। तो ये था हमारा topic 1। अगर आपने topic 1 नहीं देखा है तो मैं प्लीज़ आपसे अर्ज करता हूँ कि जाके topic 1 को देख लें कि topic 2 आसानी से समझ में आ जाएगा। अब topic 2 के बारे में चलते हैं। तो topic 2 स्टार्ट होता है हमारा स्टेट्स ऑफ MATTER से। यहां से आपका ये वीडियो चालू होता है। स्टेट्स ऑफ MATTER के अंदर आप जब पहले देखते हो तो आपको तीन डायग्राम्स दिखते हैं या तीन स्ट्रक्चर्स दिखते हैं। एक है solid, दूसरा है liquid और तीसरा है GASES। Solid से चालू करते हैं। अब यहां पर ये ध्यान रखना कि तीनों का स्ट्रक्चर डिफरेंट है। Solid में बिल्कुल अच्छे तरीके से जमा हुआ है, liquid में थोड़ा कम जमा हुआ है और GASES में बिल्कुल फ्री घूम रहा है। तो ये एक रीजन है कि इनका अरेंजमेंट ऐसा क्या होता है। हमारे घर में भी हम देखते हैं तो solid चीज हमको आसानी से दिख जाती है, liquid चीज को हम कंट्रोल नहीं कर सकते, मतलब उसको जिस कंटेनर में डालेंगे उस चीज का वो शेप ले लेगा, ठीक है, वो अपना शेप को क्या करेगा, अलग-अलग चीज़ों में डाल लेगा। और GASES को तो आप जब तक एक सील्ड कंटेनर में बंद करके नहीं रखोगे उसको हम क्या नहीं कर सकते, कैद नहीं कर सकते या उसका स्ट्रक्चर भी मेंटेन नहीं कर सकते। वो एक कंटेनर भी में भी आसानी से इधर-उधर मूव करेगा। तो solid से चालू करते हैं हम। Solid क्या है? इस solid वाले स्ट्रक्चर में जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं, अब आप बोलोगे मॉलिक्यूल्स का है, अगर आप एक गोला देख रहे हो, एक सर्कल को देखते हो रेड कलर को, ये एक MOLECULE है। और अगर SOLID को देखें तो चार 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 करके एक स्ट्रक्चर बना हुआ है, मतलब एक रेड कलर के सर्कल को हम एक MOLECULE बोलेंगे। अगर एक MOLECULE दूसरे MOLECULE से बहुत ही ज़्यादा चिपका हुआ है, मतलब इनके बीच में क्या है, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है और आपस में क्या है, ये चिपके हुए हैं, ये आसानी से मूव नहीं करते हैं, इसीलिए SOLID के पास अपना खुद का स्ट्रक्चर और खुद का शेप होता है। सेकेंड बात करते हैं अपन लिक्विड्स पे चलते हैं। अब LIQUID में क्या है, LIQUID हमेशा आपको एक बाउल में दिख रहा है, एक कंटेनर में दिख रहा है। तो LIQUID हमेशा क्या करेगा, क्योंकि इसके अंदर SOLID जितना बॉन्ड नहीं रहता, मतलब एक वीकर बॉन्ड होता है SOLID के मुकाबले, तो यहाँ पर LIQUID जो है वो स्लाइटली मूवेबल होता है, मतलब वो अपने आप को बॉन्ड को थोड़ा वीक करके इधर उधर मूव कर सकता है, मतलब जा सकता है, और वो खुद का शेप और साइज नहीं रख सकता। इसीलिए हम जब तक उसको किसी कंटेनर में नहीं डालते, कहीं बाउल में नहीं डालते, किसी गिला, ग्लास में नहीं डालते, तब तक वो अपना स्ट्रक्चर नहीं ले सकता। थर्ड बात करते हैं हम, तो थर्ड पे आता है हमारा GASES फॉर्म। अब GASES फॉर्म हमेशा आपको कंटेनर भी दिख रहा हो, कंटेनर के ऊपर ग्रीन कलर की लिड लगी हुई, मतलब ढक्कन लगा हुआ दिख रहा है। मतलब आपको अगर GASES को रखना है तो हमेशा किसी ना किसी सील्ड पैक यानी सील करे हुए कंटेनर में ही रखना पड़ेगा। यहाँ पर मॉलिक्यूल्स बिल्कुल फ्री होते हैं मूव करने के लिए, वो कहीं से भी कहीं मूव कर सकते हैं। अगर आप उसको स्पेस में भेज दोगे, स्पेस का मतलब है आपके एनवायरनमेंट में अगर आप खुले ढक्कन में रख रहे हो तो MOLECULE क्या करेगा, पूरे स्पेस में घूमेगा और उस ढक्कन में शायद ही कुछ अमाउंट ऑफ मॉलिक्यूल्स आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं GASES अपना शेप नहीं ले सकते जब तक उनको बिल्कुल आप एयर टाइट कंटेनर में यानी बिल्कुल पैक्ड सील पैक कंटेनर में कैद करके नहीं रख देते। तो यहाँ पर आता है हमारे तीन पॉइंट्स। स्टार्ट करते हैं पहले से, जिसमें स्टेट ऑफ MATTER आता है, जिसमें तीन फिजिकल स्टेट है, मतलब SOLID भी है, LIQUID भी है और GASES फॉर्म भी देखने को आसानी से मिल जाता है। नेक्स्ट सेगमेंट पे चलते हैं और एक टॉपिक के बारे में पढ़ते हैं कि ये जो थ्री स्टेट्स हमने पढ़े हैं, मतलब MATTER के जो तीन स्टेट है, SOLID, LIQUID और गैस, इसका एग्जाम्पल हम किस चीज़ से ले सकते हैं। तो सिंपल सा है कि हम हमारी ह्यूमन की बॉडी को अगर देखें तो हमें यहाँ पर तीनों स्टेट देखने को मिलती है। पहली स्टेट के बारे में बात करते हैं तो जहाँ तक हड्डियों और दांत का सवाल है, ये किस फॉर्म में आपके पास है? ये SOLID फॉर्म में है, मतलब ये बिल्कुल SOLID है, आपकी हड्डियाँ SOLID है, आपके दांत SOLID हैं। सेकेंड एग्जाम्पल लेते हैं LIQUID स्टेट का। पहला तो बोन्स और टीथ किस स्टेट का हो गया? SOLID स्टेट का एग्जाम्पल हो गया। सेकंड, ब्लड और वाटर, मतलब खून और पानी आपकी बॉडी के अंदर प्रेजेंट है LIQUID कंडीशन में। तो यहाँ पर ये पूरा टॉपिक किस कंडीशन में आता है? LIQUID स्टेट में आता है। मतलब आपके पास बोन्स और टीथ SOLID स्टेट में है और खून और पानी मतलब ब्लड और वाटर किस स्टेट में है? LIQUID स्टेट में प्रेजेंट है। थर्ड की बात करें तो आपकी बॉडी के अंदर GASES भी होती है। वो ऑब्वियसली हम सांस लेते हैं, रिस्पायर करते हैं, तो जब ब्रीदिंग करते हैं तो ऑक्सीजन अंदर जाती है, और जब रेस्पायर आउट करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आती है। तो ये भी जो एक्सचेंज हो रहा है, ये किस फॉर्म में हो रहा है? एयर के फॉर्म में हो रहा है या गैसेस के फॉर्म में हो रहा है? तो ये भी आपकी बॉडी के अंदर जब ट्रांसफ़र होता है तो कौन से स्टेट में आ जाता है? गैशियस स्टेट में आ जाता है। तो यहाँ पर हमको हमारी बॉडी से ही कितने एग्जाम्पल मिल जाते हैं? तीन एग्जाम्पल मिल जाते हैं, SOLID स्टेट का भी, LIQUID स्टेट का भी और गैशियस स्टेट का भी। अब आगे बढ़ते हैं और तीन स्टेट को डिटेल में पढ़ते हैं, मतलब SOLID, LIQUID और गैशियस स्टेट को। तो इनके कैरेक्टरिस्टिक्स और इनके शेप क्या है, इनका स्ट्रक्चर क्या है, SOLID के अंदर क्या खास बात है, उसके बारे में पढ़ते हैं। तो पहला कैरेक्टरिस्टिक्स आता है SOLID का कि दे हैव डेफिनेट शेप। मतलब SOLID के पास आप कुछ भी देख लो, आप आपका मोबाइल देख लो, आप आपका लैपटॉप देख लो, आप आपकी चेयर देख लो, टीवी, फ्रिज एक्सेट्रा, इन सब का कोई शेप है। ऐसा नहीं है कि आज ये दूसरे शेप के थे और कल अलग ही शेप के हो जाए, मतलब इनका जो शेप है वो फिक्स्ड है। तो SOLID स्ट्रक्चर जितने भी होंगे उसके पास एक डेफिनेट स्ट्रक्चर होगा, एक डेफिनेट शेप होगा। और सेकंड पॉइंट कहता है they have distinct boundary. Distinct boundary का मतलब है जिस शेप में उसको रख रखा है वो उसी शेप में रहेगा, उसी बाउंड्रीज को कैलकुलेट करके रखेगा। थर्ड बात करते हैं तो रिजिडिटी और इनकम्प्रेसिबिलिटी। अब आप बोलोगे रिजिडिटी क्या होता है? रिजिडिटी का मतलब होता है कि अगर आप किसी चीज को चेंज नहीं कर सकते, उसको बदल नहीं सकते, उसको फोर्स से या बेंड नहीं कर सकते, उसका स्ट्रक्चर चेंज नहीं कर सकते, तो उस चीज को बोलते हैं रिजिड। और सेकेंड आता है इनकम्प्रेसिबिलिटी। इनकम्प्रेसिबिलिटी का मतलब होता है कि जिसको आप कंप्रेस करके चेंज नहीं कर सकते, तो ऐसी चीजों को हम किस में काउंट करते हैं? SOLID स्टेट में काउंट करते हैं। नेक्स्ट बात आता है they have definite volume. Definite volume का मतलब होता है कि सभी के पास अपना एक इंडिविजुअल वॉल्यूम है, इंडिविजुअल मास है, इंडिविजुअल स्ट्रक्चर है, इंडिविजुअल साइज एंड शेप है। तो ये हो गए कुछ हमारे मेन कैरेक्टरिस्टिक्स। अब कुछ इसके अलावा भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, तो वो अगर आपको नोट डाउन करने हैं तो मेरे ऑडियो के थ्रू ही आप नोट डाउन कर सकते हैं। तो पहला आता है कि यहाँ पर SOLID या तो स्लाइटली एक्सपेंड या स्लाइटली कंप्रेस हो सकते हैं या बिल्कुल भी कंप्रेस नहीं हो सकते हैं। मतलब अगर आप SOLID की बात करोगे तो उसको आप थोड़ा दबाव दे के, थोड़ा कंप्रेस करके उसको चेंज कर सकते हो, पर वो ज़्यादा कंप्रेस करोगे तो वो टूट जाएगा या ख़राब हो जाएगा, अपने शेप को ही खो देगा। जैसे कि रबर बैंड का एग्जाम्पल है कि रबर बैंड SOLID स्टेट में होता है, पर वो अपने आप फोर्स लगाते हो तो अपना साइज को क्या करता है, थोड़ा चेंज करता है, और अगर आप वापस से उसकी साइज खींचना छोड़ देते हो उसको तो वापस अपने शेप में आ जाता है। पर अगर आप एक्स्ट्रा फोर्स अप्लाई कर देते हो और उसको क्या करते हो, ज़्यादा ही खींच देते हो तो वो ब्रेक हो जाएगा। तो यहाँ पर एग्जाम्पल आता है हमारा एक रबर का। एक और पॉइंट है जिसके अंदर ये बताया है कि जब भी आप किसी भी SOLID चीज़ को गर्म करोगे या हीट दोगे तो वो SOLID स्टेट क्या करेगी, अपने आप को एक्सपांड करेगी। अब आप बोलोगे एक्सपांड क्या है? एक्सपांड का मतलब होता है वो अपने आप को चौड़ा कर लेगी। जैसे कि एग्जांपल है, आपके पास लॉक है और आपके पास की है, मतलब ताला चाबी है। अगर आप चाबी को ताले के अंदर लगाते हो तो आसानी से वो इंसर्ट हो जाएगी, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब एक एग्जांपल लेते हैं कि हमने चाबी को लिया और चाबी को हमने कोने से गर्म करा, जहाँ से हम उसकी एंट्री करते हैं की लॉक के अंदर, वहाँ से हमने गर्म करना चालू करा। थोड़ा गर्म होने के बाद में जब आप ताले, चाबी को ताले के अंदर लगाओगे तो वो चीज़ उसके अंदर जाएगी ही नहीं। क्यों नहीं जाएगी? क्योंकि मेटल क्या करेगा, एक्सपांड हो जाएगा। तो SOLID चीज़ें क्या करती है, एक्सपांड हो जाती है, फूल जाती है जब हम उसको हीट प्रोवाइड करते हैं। अब एक और पॉइंट है कि SOLID कभी भी फ्लो नहीं करता, मतलब बहता नहीं है, क्योंकि SOLID के पास एक स्ट्रक्चर है, वो बहेगा नहीं। वो काम किसका है, LIQUID का है। नेक्स्ट बात करते हैं कि मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है। तो जब भी हम SOLID की बात करते हैं तो रूम टेम्परेचर में, यानी जो आप नॉर्मल रूम में बैठे हैं और जो टेम्परेचर है उसमें सारे के सारी जितनी भी SOLID चीज़ें हैं उनका जो बॉइलिंग और मेल्टिंग पॉइंट है वो हमेशा हाइयर होगा। इसका एग्जाम्पल देते हैं कि हमारी जो टीवी है, अगर नॉर्मल रूम टेम्परेचर में बैठे हैं तो आप टीवी का शेप साइज रहेगा, वो पिघलेगी नहीं। आप अगर फ्रिज को देखते हैं तो वो पिघलेगा नहीं। पर अगर इमेजिन करें कि इनका बॉइलिंग पॉइंट कितना है, 100 डिग्री है, और अगर 100 डिग्री आपके यहाँ पर रूम टेम्परेचर है तो वो चीज़ें क्या करने लग जाएगी, अपने शेप को खोने लग जाएगी और मेल्ट होना चालू कर देगी। ये एक एग्जाम्पल है। सेकंड टॉपिक लेते हैं जिसमें हमको पढ़ना है LIQUID स्टेट के बारे में। तो LIQUID स्टेट की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स और कुछ डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन मैं आपको बता देता हूँ। डायग्राम के अंदर आप इसको ब्लू कलर से देखते हैं क्योंकि LIQUID को हम डिनोट किससे करते हैं, मैक्सिमम ब्लू कलर से डिनोट करने की कोशिश करते हैं। अब आगे और बात करते हैं तो इस LIQUID स्टेट के अंदर जो पहला पॉइंट आता है उसमें कहते हैं have fluidity, they are not rigid. इसका मतलब है कि LIQUID के अंदर फ्लूइडिटी होती है, तरल होता है, जिससे वो एक जगह से दूसरे जगह मूव कर सकता है और उसका स्ट्रक्चर रिजिड नहीं होता, मतलब उसका प्रॉपर शेप नहीं होता जिसमें वो क्या रह सके, अपने आप को अज्यूम कर सके। सेकंड, उसके अंदर लो कंप्रेसिबिलिटी होती है, मतलब इसको अगर आप कंप्रेस करोगे तो इतना ज़्यादा कंप्रेस नहीं होगा। हाँ, जब हम SOLID से कंपेयर करते हैं तो SOLID के मुकाबले LIQUID में कंप्रेसिबिलिटी ज़्यादा होती है, SOLID के मुकाबले LIQUID में फ्लूइडिटी ज़्यादा होती है। नेक्स्ट, LIQUID का कोई शेप, कोई बाउंड्रीज नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि LIQUID के अंदर जो इंटरमोलिकुलर फोर्स होता है, मतलब दो MOLECULE के बीच में जो अट्रैक्शन का फोर्स होता है वो स्ट्रॉन्ग तो होता है, बट इतना भी स्ट्रॉन्ग नहीं होता है कि वो अपने आप को क्या कर सके, एक फिक्स पोजीशन में रख सके। इसीलिए वो क्या करता है, इधर से उधर ट्रांसपोर्ट हो सकता है या मूव आसानी से कर सकता है।
एग्जाम्पल लेते हैं कि अगर ग्लास में हम कोई पानी को डालते हैं, LIQUID को डालते हैं, तो ग्लास का शेप ले लेगा। अगर आप किसी बॉटल में डालोगे तो बॉटल का शेप ले लेगा। तो यहाँ पर शेप क्या है, फिक्स्ड नहीं है, बाउंड्रीज क्या है, फिक्स नहीं है। उसको जिस वेसल में डालोगे, जिस बर्तन में डालोगे, जिस चीज़ में डालोगे, वो उस चीज़ का शेप लेना चालू कर देगा। अब SOLID के अंदर भी डेफिनेट वॉल्यूम था और LIQUID के अंदर भी डेफिनेट वॉल्यूम है। ये तो कुछ हो गए हमारे basic topics, characteristics LIQUID state के। अब और कुछ एग्जाम्पल देता हूँ कि जब हम इसको गर्म करते हैं तो SOLID एक्सपांड होता है, यानी चौड़ा होता है, पर LIQUID SOLID से ज़्यादा एक्सपांड होता है जब हम इसको हीट देते हैं। नेक्स्ट है कि SOLID में कंप्रेसिबिलिटी होती है पर बहुत कम, LIQUID में SOLID के मुकाबले कंप्रेसिबिलिटी क्या हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है। SOLID फ्लो नहीं कर सकता पर LIQUID क्या कर सकता है, आसानी से फ्लो कर सकता है, बह सकता है। मेल्टिंग पॉइंट की बात करते हैं तो SOLID की ज़्यादा होती है रूम टेम्परेचर के मुकाबले, पर LIQUID की मेल्टिंग पॉइंट क्या हो जाती है, बिलो रूम टेम्परेचर भी हो सकती है। मतलब रूम टेम्परेचर के बिलो भी ये क्या करेगा, LIQUID वेपराइज होना चालू करेगा या मेल्ट होना चालू कर देगा। नेक्स्ट बात करते हैं हम इंटरमोलिकुलर फोर्स की। तो SOLID के अंदर इंटरमोलिकुलर फोर्स, जो दो MOLECULE के बीच का फोर्स है वो बहुत ज़्यादा होता है, स्ट्रांग होता है, पर LIQUID के अंदर इतना स्ट्रांग नहीं होता है कि वो एक शेप दे सके उसको। लास्ट सेगमेंट के बारे में बात करते हैं तो आता है गैशियस स्टेट। अब गैशियस स्टेट इस वीडियो का लास्ट टॉपिक है। इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पढ़ते हैं कि इसके अंदर फ्लूइडिटी प्रेजेंट होती है, मतलब ये आसानी से इधर से उधर फ्लो। बात करते हैं तो इसकी कंप्रेसिबिलिटी ज़्यादा होती है। जब हम SOLID, LIQUID और गैस की बात करते हैं तो SOLID और LIQUID के कंपैरिजन में गैसेस के अंदर कंप्रेसिबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, मतलब आसानी से वो कंप्रेस हो सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं हम कि उनके अंदर बाउंड्रीज, शेप और वॉल्यूम्स क्या डेफिनेट होती है। हाँ, गैशियस स्टेट में सभी बाउंड्रीज, शेप और वॉल्यूम डेफिनेट होती है। जब हम कंपेयर करते हैं SOLID और LIQUID से तो SOLID के अंदर भी डेफिनेट शेप और बाउंड्रीज होती है, LIQUID के अंदर कोई डेफिनेट शेप और बाउंड्री नहीं होती है, पर गैसेस के अंदर आपको बाउंड्रीज और शेप्स और वॉल्यूम्स इक्वली मिलेगा। नेक्स्ट, इनके अलावा हम आप कुछ और टॉपिक के बारे में बात करते हैं तो स्टार्ट आता है कि गैसेस के जब बात करते हैं तो जब हीटिंग करते हैं हम गैस की तो वो ज़्यादा एक्सपेंड होती है जब हम कंपेयर करते हैं SOLID और LIQUID से। कंप्रेसिबिलिटी की भी बात करते हैं, मतलब कंप्रेस करने की भी बात करते हैं तो गैसेस में ज़्यादा कंप्रेसिबिलिटी होती है SOLID और LIQUID के मुकाबले। फ्लो की बात करते हैं, मतलब मूविंग की बात करते हैं कि MOLECULE इधर से उधर आसानी से मूव किसमें करेगा, तो गैसेस में सबसे ज़्यादा ईजिली मूव करेगा, LIQUID में उससे कम और SOLID में बिल्कुल भी कम। नेक्स्ट बात करते हैं मेल्टिंग पॉइंट की, तो दोनों का मेल्टिंग पॉइंट ही, जैसे LIQUID और गैसेस का भी रूम टेम्परेचर से कम हो सकता है, पर SOLID का हमेशा रूम टेम्परेचर से बॉइलिंग पॉइंट हमेशा ऊपर होगा या मेल्टिंग पॉइंट भी ऊपर ही होगा। इंटरमोलिकुलर फोर्स की बात करते हैं, मतलब दो मॉलिक्यूल्स के बीच में जो अट्रैक्शन का फोर्स है उसकी बात करते हैं तो SOLID में सबसे हाईएस्ट, LIQUID में उससे कम और गैसेस में बिल्कुल ही वीक होता है, जिसके कारण मॉलिक्यूल्स क्या करते हैं, आसानी से इधर से उधर फ्लो कर सकते हैं।
आशा है कि आपको सारे टॉपिक्स इजीली समझ में आ रहे होंगे। हम LearnIT पे आपके लिए इजी और सिंपल लर्निंग मटेरियल बनाते रहते हैं, जिसके कारण आपकी लर्निंग और लिसनिंग कैपेबिलिटीज इंक्रीज होती रहेगी। अगर आपको कोई टॉपिक समझ में नहीं आता है या आपको कोई टॉपिक हार्ड लगता है या कुछ टॉपिक को आप डिटेल में समझना चाहते हैं तो उसको आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपको हमारा वर्क अच्छा लगता है तो प्लीज़ उसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को हिट करना ना भूलें। ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप अपडेटेड रहें। Stay healthy, stay fit, bye bye.